आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी Breakfast Recipe लेकर आई हूँ। Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम रवा इडली बनाएंगे, यानी कि instant rava idli बनाकर तैयार करेंगे और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है और इसको बनाने के लिए बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनकर तैयार हुई है। बहुत सारे टिप्स आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखिए, बिल्कुल भी स्किप करके मत देखिएगा। तो चलिए जल्दी से instant rava idli की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। Instant rava idli बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका बैटर बनाकर तैयार करेंगे। तो उसके लिए हमने यहाँ पर एक कप सूजी ली है, यहाँ पर हमने बारीक वाली सूजी ली है। इसके बाद हम इसी कप से नाप कर इसमें तीन चौथाई कप दही ऐड करेंगे, यानी कि एक कप से थोड़ा सा कम हम यहाँ पर दही ऐड करेंगे। दही अगर हल्का सा खट्टा होगा तो इडली बहुत अच्छी बनती है, यानी कि बहुत अच्छे से फूलती है। अब हम इन्हें अच्छे से इस तरह से मिला लेंगे। अभी आप देख सकते हैं कि ये अभी थोड़ा सा थिक लग रहा है, तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने आधा कप पानी लिया है। पानी को थोड़ा-थोड़ा करके डालिए और अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। हमें जो इसका बैटर बनाकर तैयार करना है वो बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। तो चलिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे ढक कर रेस्ट के लिए रख देंगे। तो अब हम इसे ढक्कन से कवर कर देते हैं और 10 से 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट के लिए रख देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। जब तक बैटर रेस्ट कर रहा है हम यहाँ पर इडली के लिए तड़का तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक पैन लिया है, पैन में हम एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाता है गैस का फ्लेम लो कर दीजिए और इसके बाद हम इसमें आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे और साथ ही हम इसमें एक चम्मच काली सरसों ऐड करेंगे, जिसे हम राई भी कहते हैं, और लो फ्लेम पे इन्हें अच्छे से भून लेंगे ताकि ये बढ़िया सा चटकने लग जाए और हल्का सा ये ब्राउन हो जाए। और इसके बाद हम इसमें एक चम्मच उड़द दाल ऐड करेंगे और एक चम्मच चना दाल ऐड करेंगे और लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पे हम इन्हें भून लेंगे ताकि दाल का कच्चापन निकल जाए और हल्का सा इनका कलर चेंज हो जाए। एक बात का आपको ध्यान रखना है, गैस का फ्लेम आपको यहाँ पर लो ही रखना है, नहीं तो तड़का जल सकता है। यहाँ पर दाल अच्छे से भुन चुकी है और हल्का सा इसका कलर चेंज हो चुका है। तो अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच हींग ऐड करेंगे और दो तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे और इसके बाद हम इसमें थोड़े से कड़ी पत्ता डाल देंगे। कड़ी पत्ता को मैंने बारीक काट कर यहाँ पर डाल दिया है और अब हम इन्हें लो फ्लेम पे चलाते हुए कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे ताकि ये भी अच्छे से भून जाए। तो देखिए यहाँ पर हमने इसे अच्छे से भून लिया है। इसके बाद हम इसमें थोड़े से काजू ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच काजू के टुकड़े इसमें डाल दिए हैं। लगातार चलाते हुए इन्हें भी हम कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। इसमें काजू डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो चलिए हमने काजू को भी कुछ सेकंड के लिए भून लिया है और इसके बाद हम इसमें प्याज ऐड करेंगे।
एक मीडियम साइज़ के प्याज को हमने यहाँ पर बारीक काट कर डाल दिया है। अब हम गैस के फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और लगातार चलाते हुए हम प्याज को भून लेंगे ताकि प्याज का कच्चापन निकल जाए और हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर अपनी पसंद की सब्जियाँ भी ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर बारीक कटा हुआ गाजर और शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। आपको उन्हें बारीक काट कर ही डालना है। इसमें सब्जियाँ डालने से इडली और ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी हो जाती है। तो देखिए, हमने यहाँ पर प्याज को अच्छे से भून लिया है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे। यहाँ पर तड़का तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम इडली के बैटर को देख लेते हैं। इसे रखे हुए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। एक बार चम्मच से इसे इस तरह से फेंट लेंगे ताकि इसके अंदर गुठलियाँ वगैरह बिल्कुल भी ना रहें। और अब हम इसमें तड़का ऐड करेंगे। जो तड़का हमने तैयार किया है, सारा तड़का आप यहाँ पर डाल दीजिए और अब हम इसे चम्मच से बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, यकीन मानिए, इडली की ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। तो चलिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी मुझे ये थोड़ा सा बैटर थिक लग रहा है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच पानी इसमें डाल दिया है, अच्छे से मिला लेंगे। अभी तक हमने इसमें नमक ऐड नहीं किया है तो अब हम इसमें आधा चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इडली का बैटर बहुत ज़्यादा पतला और बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने किस तरह का बैटर बनाकर तैयार किया है। इडली बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक इडली स्टैंड लिया है। इसके अंदर हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इसे ढक्कन से कवर कर देंगे और पानी को गर्म होने के लिए रख देंगे। जब तक पानी गर्म हो रहा है, यहाँ पर हम इडली की ट्रे को तेल से ग्रीस कर लेते हैं। तो थोड़ा थोड़ा तेल आप इस तरह से इसके अंदर लगा दीजिए ताकि इडली बनने के बाद आसानी से बाहर आ जाए। हमने दोनों इडली ट्रे को तेल से ग्रीस कर लिया है। अब इडली एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बने तो उसके लिए हम इडली के बैटर में आधा चम्मच बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और इसके बाद हम इसमें एक चम्मच पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आप यहाँ पर बेकिंग सोडे की जगह पे इनो डाल सकते हैं। आप यहाँ पर एक पैकेट इनो का डाल दीजिए और अच्छे से इस तरह से मिला लीजिए। हमें इसे बहुत ज़्यादा फेंटना नहीं है दोस्तों, हल्के हाथों से आप इसे बस इस तरह से मिक्स कर लीजिए और इस बैटर को हम इडली ट्रे में इस तरह से डाल देंगे। हमें यहाँ पर इडली मोल्ड को बहुत ज़्यादा नहीं भरना है, तो बस इस तरह से हम ये बैटर इसके अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने दो ट्रे ली है, दोनों ट्रे के अंदर हम ये बैटर डाल देंगे। जितना ट्रे में आ सकता है हम उतना ही डालेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पानी में अच्छा उबाल आ गया है। अब हम इडली ट्रे को इसके अंदर सावधानी से रख देंगे। तो दोनों ट्रे हम इस तरह से रख देंगे और इसे ढक्कन से कवर कर देंगे और गैस का फ्लेम यहाँ पर हम मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे हम इडली को 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम करेंगे। उसके बाद हम इसे चेक करेंगे। इडली को स्टीम होते हुए पूरे 12 मिनट हो गए हैं। तो चलिए अब हम इसे चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि इडली बहुत अच्छे से फूल चुकी है। तो इसको चेक करने के लिए कि अच्छे से पकी है या नहीं, तो हम यहाँ पर एक टूथपिक लेंगे। तो टूथपिक को हम इसके अंदर इस तरह से डालकर देखेंगे।
आप देख सकते हैं कि टूथपिक बिल्कुल साफ़ निकला है। अगर आपका टूथपिक इस तरह से साफ़ ना निकले तो आप इसे थोड़ी देर के लिए और स्टीम कर लीजिएगा। तो यहाँ पर ये स्टीम हो चुकी है। तो बहुत ही सावधानी से अब हम इडली ट्रे को बाहर निकाल लेंगे।
आप
यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों ट्रे की इडलियाँ बहुत अच्छे से फूली हैं, बहुत अच्छे से स्टीम हो चुकी हैं।
अब।
हम इन्हें पूरी तरह से ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इन्हें डीमोल्ड करेंगे। तो मैं इन्हें पंखे के नीचे रख देती हूँ, उसके बाद हम इन्हें डीमोल्ड करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इडलियाँ ठंडी हो चुकी हैं। तो अब हम एक चम्मच की हेल्प से इन्हें इस तरह से डीमोल्ड कर लेंगे। और आप देख ही सकते हैं कि कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनकर तैयार हुई हैं फ्रेंड्स, और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी भी हैं। तो आप इन्हें एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप इन्हें नारियल की चटनी या फिर हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इन्हें आलू करी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगती हैं फ्रेंड्स। आप इन्हें नाश्ते में तो बना ही सकते हैं, आप इन्हें लंच बॉक्स के लिए भी बना सकते हैं। दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है आपको आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आती है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर न्यू है, पहली बार आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में जो बेल आइकन है उसे ऑल पे प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.